नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के शानदार वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे बीएड हिमाचल प्रदेश में बीएड एडमिशन के बारे में। तो बीएड में जो है आठ हज़ार पाँच सौ सीटों के लिए जो है दाखिला होने जा रहा है और हिमाचल प्रदेश में जो है दो यूनिवर्सिटी एचपीयू और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में जो है वो बीएड कॉलेजों में प्रवेश के आरक्षण रोस्टर के अनुसार जो है वो मेरिट सूची को जारी कर दिया गया है। और इसके साथ ही बीएड काउंसलिंग का जो है वो प्रवेश जो प्रवेश कमेटी है उसने ऑनलाइन काउंसलिंग शेड्यूल भी जारी कर दिया है। और प्रदेश कमेटी के चेयरमैन प्रोफेसर वी के शिवराम ने बताया कि काउंसलिंग के लिए आवेदन जो 22 सितंबर से वीवी का पोर्टल जो है खुल जाएगा और जारी मेरिट के अनुसार जो है वो सामान्य वर्ग के लिए 2019 और जे एंड के माइग्रेशन के में जो है वो 49 और सिंगल गर्ल चाइल्ड के पाँच सौ इक्यासी, नॉन मेडिकल के चार हज़ार सात सौ अट्ठावन और मेडिकल के तीन हज़ार दो सौ बत्तीस अभ्यर्थियों अभ्यर्थी जो शामिल है। प्रदेश में पचहत्तर बीएड कॉलेजों के करीब जो है आठ हज़ार पाँच सौ सीटें जो इनमें भरी जाएंगी। और शेड्यूल कुछ इस प्रकार से बाईस और चौबीस सितंबर को पहला राउंड जो है होगा, उनतीस को जो है वो आ, और अभ्यर्थियों को जो है वो फिर आ, उसका जो है मेरिट जो है वो उनतीस तारीख को जारी किया जाएगा और तीस से दो अक्टूबर के बीच में कॉलेज में जाके जो है अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा। और चार अक्टूबर को जो है वो जो भी खाली सीटें होंगी वो जो है वेबसाइट पे आपको दिख जाएंगी और पाँच से आठ के बीच में आप दूसरे राउंड के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। और नौ अक्टूबर को बीएड के कल्चरल कोटे की सीटों के लिए जो है वीवी में ऑफलाइन काउंसलिंग होगी नौ अक्टूबर को। दस अक्टूबर को वीवी परिसर में खेल कोटे की स्पोर्ट्स की जो है वो काउंसलिंग होगी। बारह को दोनों कोटे के तहत जो है सीटों का आवंटन जो है वो पोर्टल में दिखा दिया जाएगा। और तेरह से पंद्रह अक्टूबर तक का प्रवेश जो भी जिनको भी एडमिशन मिलेगा उन्हें जो है कॉलेज में जाकर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा। और सत्रह अक्टूबर को जो है वो दूसरे राउंड के बाद जो है खाली सीटों का ब्यौरा जो है अपलोड किया जाएगा और सत्रह और उन्नीस को तक जो ऑनलाइन काउंसलिंग करके सीटों का आवंटन होगा। इक्कीस अक्टूबर को आवंटन सूचना जो है छात्रों को दी जाएगी और तेईस बाईस और तेईस अक्टूबर तक जो है कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा और पच्चीस अक्टूबर को करेक्शन और मॉप अप राउंड जो है वो भी, भी जो है वो करेगा। और पच्चीस और छब्बीस का जो है मॉप राउंड के तहत जो है भारी जो भी प्राइमरी सीटें जो है भरी जाएंगी। और सत्ताईस अक्टूबर को आपको जो है वेबसाइट पे मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी और आप चेक कर सकते हैं। थर्टी वन अक्टूबर को सीट आवंटन की सूचना जो छात्रों को दी जाएगी। एक और दो नवंबर को दस्तावेज चेक और फीस जमा होगी। बीएड का फाइनल मॉप अप राउंड जो है चार नवंबर से जो है वो शुरू होगा। तो नवंबर में जाके जो है फाइनल मॉप अप राउंड होगा और इसमें करेक्शन और मॉप अप राउंड के बाद खाली सीटों का ब्यौरा जारी होगा। चार और पाँच नवंबर को जो है वो सीटों का आवंटन करके जो है सात नवंबर को छात्रों को ऑनलाइन आवंटन पर जारी किए जाएंगे। सात नवंबर को जो है वो ऑनलाइन सीटें जो है मिल जाएंगी। आठ और नौ को आपको अपना फीस जमा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा और शेड्यूल के अनुसार मैनेजमेंट सीट के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग कमेटी जो है करेगी। और दस और चौदह नवंबर तक अभ्यर्थी अपनी पसंद के कॉलेजों में मैनेजमेंट सीट के लिए आवेदन करेंगे और पंद्रह को कमेटी मेरिट के आधार पर वेरिफिकेशन करेगी और जबकि सोलह नवंबर को छात्रों को आवंटन कॉलेजों की सूचना जारी होगी और सत्रह और आठ नवंबर सत्रह और अठारह नवंबर को प्रवेश पाने वाले छात्रों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फीस जो है वो जमा करवानी होगी। तो इस प्रकार से जो है नवंबर तक जो है बीएड का काउंसलिंग चलेगा, फिर जाके कहीं स्टडी जो है दिसंबर में देखने को मिलेगी या स्टार्टिंग में फर्स्ट राउंड के बाद ही चालू हो जाती है। तो इसी के साथ ही हमारा वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और हमारे द्वारा दी जनरल जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।